नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों फाइनली एक डाउट है कि सर बिहार इंजीनियरिंग का फॉर्म कब आएगा, बिहार मेडिकल का फॉर्म कब आएगा, जिससे एमबीबीएस वेटनरी में एडमिशन होता है। इसके बाद बीसीसी का फॉर्म कब आएगा, जिससे nursing, agriculture, pharmacy, BOT, physiotherapy इन जैसे कोर्सेज में एडमिशन होता है। तो दोस्तों एक बात मैं बता दूं, दो तारीख को जो मिस अभी जो दो बीता है, दो दिन पहले, उसको दो फॉर्म बीसीसी ने रिलीज़ किया, एक आईटीआई का, एक पॉलिटेक्निक एलई का, लेटरल एंट्री का। तो दोस्तों जितने भी कोर्सेस हैं उसका अलग अलग फॉर्म है जो बीसीसी अपने ऑफिशियल वेबसाइट से भरवाती है। जैसे कि आपको अगर एग्रीकल्चर करना है, Pharmacy करना है, नर्सिंग करना है, बीओटी, फिजियोथेरेपी करना है, इसके लिए आपको बीसीसी का फॉर्म फिलअप करना होगा, एंट्रेंस एग्जाम होगा। अगर आपको बिहार इंजीनियरिंग के कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आपको इसके लिए बीसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट से यूजीईएसी का फॉर्म फिलअप करना होगा, जो जेई मेंस के स्कोर पर ही डायरेक्ट काउंसलिंग होता है, एग्ज़ाम नहीं होता है। अगर आप एमबीबीएस बीडीएस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका भी एग्ज़ाम नहीं होगा, नीट के बेसिस पर यूजी मैक का फॉर्म जो होगा वो भरना होगा, डायरेक्ट रैंक कार्ड निकलेगा और इसी के बेसिस पर काउंसलिंग होगा। तो दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, फॉर्म आना जो है वो स्टार्ट हो गया है। दो सात दो हज़ार इक्कीस को दो फॉर्म आया था, एक आईटीआई का और एक डीसीसीएलई का। तो आपको जो है वो वेट करना है, अभी 10 से 15 दिनों के अंदर सारे फॉर्म जो है वो रिलीज़ किए। स्टूडेंट का ये डाउट है कि सर बीसीसी का फॉर्म आएगा तो पता कैसे चलेगा और फॉर्म कहां पर आएगा। तो दोस्तों आपको बीसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर रेगुलर विजिट करते रहना है। यहां पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म देख रहे हैं, यहीं पर जो होगा बीसीसी का फॉर्म आएगा। जैसे ही फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में जो ऑप्शन है वो अवेलेबल हो जाएगा और फॉर्म का नोटिस जो है यहाँ लेटेस्ट अपडेट देख रहे हैं, इसी में अपडेट किया जाएगा। जैसे कि आप आईटीआई और डीसीसीएलई का देख रहे हैं। कोई भी फॉर्म आएगा उसको एक महीने का टाइम दिया जाएगा फॉर्म फिलअप करने के लिए। उसके बाद एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड के बाद एग्ज़ाम आएगा। तो एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम का डेट जो है अभी डिसाइड नहीं किया गया है। फॉर्म के 10 से 15 दिनों के बाद आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, उसके बाद तुरंत जो होगा वो एग्ज़ाम हो जाएगा, एग्ज़ाम के बाद रिजल्ट आएगा। काउंसलिंग होते होते आपका जो होगा नवंबर दिसंबर तक भी जा सकता है, जनवरी तक भी जा सकता है, क्योंकि ऑलरेडी जो है वो सेशन लेट हो चुका है, लेकिन इसी सेशन में आपका एडमिशन होगा। तो जिन भी स्टूडेंट को ये डाउट है कि फॉर्म नहीं आएगा, डायरेक्ट नंबर के बेसिस पर एडमिशन होगा, तो उनका ये मैं डाउट क्लियर कर रहा हूँ कि फॉर्म हंड्रेड परसेंट आएगा और फॉर्म जो होगा वो एग्ज़ाम के बेसिस पर ही आपका एडमिशन होगा। दोस्तों जो भी स्टूडेंट चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले जो भी अपडेट्स मैं अपडेट करूं वीडियो के माध्यम से अपने चैनल पर सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। किन्हीं स्टूडेंट को कोई डाउट हो तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करें या हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। Thanks for watching.